प्रश्न दिया गया है कि दिए गए फलनों का x के सापेक्ष अवकलन कीजिए और फलन है sine x into sine two x into sine three x into sine four x. Directly आप चैन रूल अप्लाई करके भी सरल कर सकते हैं और अगर ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर लघुगणकीय अवकलन का उपयोग कर सकते हैं। तो ये जो दिया गया फलन है इसे हम y मान करके चलते हैं कि y equal to sine x sine two x sine three x और sine four x। दोनों पक्षों पर log अप्लाई कर देते हैं तो मिल जाएगा log y equal to log of sine x into sine two x into sine three x into sine four x. Log apply करेंगे तो ये योग के रूप में आ जाएगा log of sine x plus log of sine two x plus log of sine three x plus log of sine four x. दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करेंगे तो log y का आ जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन dy by d x. Log sine x का वन अपॉन साइन एक्स और फिर साइन एक्स का अवकलन लिखना पड़ेगा यहाँ पे हमें। इसी तरीके से log sin two x का one upon sine two x और फिर d by d x of sine two x plus one upon sine three x then d by d x of sine three x plus plus one by sine four x और d by d x of sine four x. यहाँ से आप d y by d x लिख सकते हैं इक्वल टू वाई, ये वाई इधर पक्षांतर हो जाएगा तो ये one upon sine x, one upon sine x, sine x का अवकलन cos x plus one upon sine two x, sine two x का अवकलन cos टू एक्स और टू एक्स का अवकलन टू। इसी प्रकार ये one upon sine three x और ये cos three x into three plus one upon sine four x into cos four x into four.
ये dy by d x equal to y into cos x by sine x cot x लिख सकते हैं। Cos x by cos two x by sine two x cot two x और ये है टू तो टू कॉट टू एक्स ये थ्री आगे आ जाएगा और cot three x plus four सामने आ जाएगा और कॉट फोर एक्स इस तरीके से। अब y की जो वैल्यू है वो इसे हम यहाँ पर पुट कर सकते हैं। तो हमें जो चाहिए था dy by D x ये हमें मिल जाएगा। Dy by d x equal to sine x into sine two x into sine three x into sine four x ये y की वैल्यू है और फिर ये पूरा पद into cot x plus two cot two x plus three cot three x plus four cot four x ये इसका आंसर है, जहाँ पर हमने लघुगणकीय अवकलन का उपयोग किया। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो और भी पार्ट्स में ये स्प्लिट हो जाएगा और वो भी आंसर करेक्ट है, यहाँ तक भी लिखते हैं तो ठीक है। दूसरी बात यह कि यहाँ पर हम डायरेक्टली चैन रूल को यूज़ करते हुए इसका अवकलन लिख सकते हैं। वो कैसे लिखेंगे? देखिए, y equal to ये दिया गया है तो हम लिखेंगे dy by d x. Chain rule में अगर चार फलन दिए गए हैं तो पहले फलन का अवकलन फिर सारे पद एज it is रहेंगे, प्लस पहला दूसरा फलन का अवकलन रहेगा, बाकी सारे पद एज it is लिखेंगे, फिर तीसरे पद में तीसरे का और चौथे पद में चौथे पद का अवकलन और बाकी टर्म्स एज it is रहेंगे। तो उसी उसी फॉर्मूले को या उसी कंसेप्ट को यूज करके हम डायरेक्टली इसका अवकलन लिख सकते हैं। साइन एक्स का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा कॉस एक्स और बाकी सारे टर्म एज it is रहेगा, तो ये आपको मिल गया फ़र्स्ट टर्म। फिर सेकेंड टर्म का अवकलन करेंगे साइन टू एक्स का, तो ये आपको मिल जाएगा कॉस टू एक्स और टू एक्स का अवकलन टू, बाकी सारे पद एज it is रहेंगे, तो ये sine x, sine three x और फिर साइन फोर एक्स, ये दूसरा टर्म। फिर तीसरा टर्म, तीसरा टर्म का अवकलन साइन थ्री एक्स का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा कॉस थ्री एक्स और थ्री एक्स का थ्री, फिर इसके बाद है साइन एक्स और फिर साइन टू एक्स और फिर sine four x plus sine four x का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा कॉस फोर एक्स और फोर एक्स का अवकलन फोर और बाकी से इस टर्म उसी तरीके से रहेंगे sine x, sine two x, sine three x. तो ये भी इसका उत्तर है, ये लिखते हैं तो भी ठीक है, इस तरीके से लिखते हैं तो भी ठीक है। अल्टीमेटली यदि आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको इसी तरीके से उत्तर मिलेगा, जो कि दोनों करेक्ट है। सो, अगला फलन दिया गया है वर्गमूल के अंदर में है x minus a into x minus b upon x minus c और ये x minus D. इस फलन का अवकलन करना है x के सापेक्ष। तो मान करके चलते हैं कि ये जो फलन है ये y के बराबर है, इस प्रकार के प्रश्न को हम सीधे तौर पर सरल नहीं कर सकते क्योंकि स्क्वायर रूट के अंदर में जो क्वांटिटी है, अंश में दो अलग अलग पदों का गुणनफल है, उसी प्रकार हर में भी दो अलग अलग पदों का गुणनफल है। तो इसके लिए हम ये करते हैं कि दोनों पक्षों में पहले हम लॉग अप्लाई कर देते हैं और फिर आगे इन चीज़ों को सरल करेंगे। तो ये जो वर्गमूल के अंदर राशि है, इसको हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, x minus a into x minus b upon x minus c into x minus d. इस पूरे का घात हम एक बटे दो लिख सकते हैं, क्योंकि वर्गमूल है तो अर्थात घात में एक बटे दो है। अब दोनों पक्षों में जब हम लॉग अप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा लॉग y, घात को मैं पहले लिख देता हूँ और फिर लॉग वाला टर्म, तो ये x minus a into x minus b upon x minus c, ये x minus D. ये one by two log log m by n, तो लॉग m ये माइनस लॉग एन, ये यहाँ पर ही पूरे टर्म का मल्टीप्लाई होगा वन बाई टू के साथ। तो डायरेक्टली हम यहाँ से वन बाई टू को यहाँ पर भी लिख सकते हैं। अब log a in log m n, तो log m plus log n, तो ये आपको मिल जाएगा वन बाई टू। अगर पूरे टर्म से वन बाई टू को कॉमन लें तो ये आपको मिल जाएगा log m plus log n, इस फार्मूले से इस तरीके से मिल जाएगा। फिर से ये आपको मिल जाएगा लॉग x minus सी और माइनस यहाँ पे प्लस होगा और ये माइनस के साथ मल्टीप्लाई होगा तो minus log x minus d. ये आपको मिल रहा है लॉग y के बराबर और हमें चाहिए d y by d x. तो इन अब दोनों पक्षों का हम अवकलन करते हैं x के सापेक्ष, तो लॉग y का मिल जाएगा वन बाई वाई और y का फिर d y by d x equal to one by two तो कांस्टेंट है, अंदर में हम ऑपरेट करेंगे। लॉग x minus ए का one upon x minus a और फिर x minus ए का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक। तो इस तरीके से इस पद का अवकलन x के सापेक्ष एक बटे x ऋण a, इसका अवकलन एक बटे x ऋण b, इसका अवकलन एक बटे x ऋण c और इसका अवकलन एक बटे x ऋण d। अब हमें चाहिए dy by D x, तो हम y को राइट साइड में मल्टीप्लाई कर देंगे, आ जाएगा y by two into one upon x minus a plus one upon x minus b minus one upon x minus c minus one upon x minus d. Y का जो मान है ये पूरा मान हम यहाँ पर रख देंगे तो हमें जो चाहिए वो मिल जाएगा, जो कि है d y by d x equal to one by two और फिर ये स्क्वायर रूट के अंदर जो क्वांटिटी है ये है x minus a into x minus b upon x minus c to x minus d. फिर ये इंटू में है तो इसे लिखेंगे one upon x minus a plus one upon x minus b Minus one upon x minus c minus one upon x minus d. तो ये दिए गए फलन का अवकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला फलन दिया गया है फाइव का पावर x upon x का पावर फाइव। ये फलन है, इसका अवकलन करना है x के सापेक्ष। तो पहले हम ये मान करके चलते हैं कि ये y equal to five का पावर x upon x का पावर फाइव है। दोनों पक्षों में log apply करते हैं तो ये log y equal to log five by x upon x by five, log m by n ये आपको मिलता है log m by minus log n, तो ये हो गया कुछ इस तरीके से। ये है log y equal to power में जो टर्म है वो सामने आ जाता है, तो ये x log five मिल जाएगा और ये फाइव सामने आ जाएगा और ये log x हो जाएगा। अब दोनों पक्षों का अवकलन हमें करना है x के सापेक्ष, तो y का log y का वन बाई वाई और फिर y का dy by d x equal to log y तो कांस्टेंट टर्म है, ये बाहर आ जाएगा, सिर्फ एक टर्म का अवकलन होगा, ये है x, तो x का अवकलन आएगा एक। इसी प्रकार ये पांच जो है ये अचर राशि है, log x का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक बटे x। हमें चाहिए dy by D x, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं dy by d x equal to y into log five minus five by x. Y का जो मान है ये हमने माना था वो यहाँ पर पुट कर देते हैं, तो हमें मिल जाएगा dy by d x equal to five का पावर x upon x का power five into log five minus five by x. तो ये दिए गए फलन का अवकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है x का पावर x into ई का power two into x plus three. तो इस फलन का भी अवकलन हमें करना है x के सापेक्ष, तो हम ये मान करके चलते हैं कि माना x y equal to है x का पावर x into ई का power two of x plus three. दोनों पक्षों में हम log apply कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा log y equal to log of x का पावर x into ई का power two x plus three, ये इस तरीके से। Log m into n, तो ये आपको मिल जाएगा log m plus log n, तो ये log e का power two of x plus three. ये है आपका log y equal to x जो है वो इस पद के सामने आ जाएगा तो मिल जाएगा x log x plus e के पावर में जो पूरा टर्म है वो सामने आ जाएगा, तो ये टू एक्स प्लस थ्री और फिर log e।
अब इस फलन का अवकलन हम कर सकते हैं, log y का अवकलन करेंगे तो वन बाई वाई और फिर y का d y by d x equal to, पहले फलन को एज it is रखते हैं, दूसरे फलन का अवकलन करेंगे log x का तो वन बाई एक्स, फिर दूसरे फलन को एज it is रखते हैं, पहले फलन का अवकलन करेंगे मिल जाएगा एक। अब देखिए कि ये जो टू और log e है ये तो कांस्टेंट टर्म है, तो ये टू log e हमने लिख दिया। अब x plus three का अवकलन करेंगे तो यहाँ से एक मिल जाएगा और तीन का अवकलन शून्य, तो ये इंटू वन। अल्टीमेटली इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा one plus log x plus two log e. यहाँ से y को पक्षांतर कर देते हैं क्योंकि हमें dy by D x चाहिए, तो dy by d x equal to y into one plus log x plus two log e. y का मान रख देते हैं, ये है dy by d x equal to x का पावर x, e का पावर टू और ये x plus three और फिर ये पूरा का पूरा term one plus log x plus two log e. ये टू log e है और बेस में भी e है, तो इसकी वैल्यू, इस टर्म की वैल्यू वन हो जाएगी, तो टू इंटू वन आपको मिल जाएगा टू। तो इस तरीके से हो गया x का पावर x इंटू ई का power two of x plus three और ये टू प्लस वन थ्री, तो ये थ्री प्लस लॉग एक्स। तो इस तरीके से हमें जो उत्तर चाहिए था वो ये है कि d y by d x equal to x का पावर x, e का power two into x plus three into three plus log x. ये वो उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। Y equal to square root over f of x plus y, इसका हमें अवकलन करना है या फिर इस फलन का अवकलज ज्ञात करना है। ऐसा करने के लिए हम बेसिकली हमें dy by D x चाहिए, तो दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। वर्ग करने पर आपको मिल जाएगा y square equal to f of x plus y. अब चाहें तो y वाले पदों को एक तरफ लिख सकते हैं और f of x पदों को एक तरफ, तो ये आपको मिल जाएगा y square minus y equal to f of x. अब दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो y square का मिल जाएगा two y d y by d x और y का मिल जाएगा d y by d x और f of x का मिल जाएगा f डैश एक्स। दोनों फलनों से या दोनों पदों से d y by d x को घनिष्ठ निकाल सकते हैं, तो मिल जाएगा two y minus one equal to f dash x और अल्टीमेटली हमें चाहिए है d y by d x, तो यह हमें मिल जाएगा f dash upon two y minus one और चाहे तो y का मान हम यहाँ पर रख सकते हैं, तो यह मिल जाएगा f dash x upon Two into square root over f of x plus y minus one. तो ये दिए गए फलन का अवकलन है, जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। आप यहीं तक भी सॉल्व करते हैं, it's okay. प्रश्न दिया गया है, यदि y equal to square root over tan x plus square root over tan x plus under root tan x up to infinity, तो सिद्ध कीजिए कि d y by d x equal to sec square x upon two y minus one. तो ये हमें सिद्ध करना है। सो, दिया गया है कि y equal to square root over ये टेन एक्स है, फिर प्लस के साथ में इसके अंदर स्क्वायर रूट है, टेन एक्स है, फिर इसके अंदर में स्क्वायर रूट है, टेन एक्स है। इस तरीके से ये प्रक्रिया अप टू इन्फिनिटी तक चलती रहती है। तो इस तरीके के प्रश्नों को हल करने के लिए एक पद को छोड़ने के बाद बाकी सारे पदों को अगेन हम y मान लेते हैं। जो राशि यहाँ पर होती है, अगर यहाँ पर t रखेंगे तो यहाँ पर इसके बाद वाला पूरे पद t होगा, ऐसा मान करके चलते हैं। तो y इक्वल टू हमें मिल जाएगा square root over tan x plus y. अब दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे तो वर्ग करने पर हमें मिल जाएगा y square equal to tan x plus y. अब दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं, या फिर y को लेफ्ट साइड में ले आइए, आपको मिल जाएगा y square minus y equal to tan x. अब दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं y के सापेक्ष। अब दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं x के सापेक्ष, तो y square का मिल जाएगा टू वाई और फिर y का d y by d x. Y का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा d y by d x और टेन एक्स का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। दोनों पदों में d y by d x common है और यह है two y minus one equal to sec square x. हमें प्रूफ करना था d y by d x equal to, तो ये हो गया d y by d x equal to sec square x upon two y minus one. तो ये इस प्रकार सिद्ध हुआ कि d y by d x equal to sec square x upon two y minus one. तो इसी प्रकार और भी प्रश्नों को सरल किया जा सकता है, जैसे कि अगर y equal to square root over e का power x plus square root over e का power x plus square root over e का पावर x, इस तरीके के टर्म्स हैं, तो इसको भी हम यह मान करके चलेंगे कि ये स्क्वायर रूट ओवर ई का पावर x plus y है। फिर जैसा कि हमने यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्ग किया था और अवकलन किया था, उसी प्रकार भी, उसी प्रकार ही आगे जितने भी प्रश्न इस प्रश्नावली में दिए गए हैं उसको सरल किया जा सकता है।
Y equal to f of x और इसका पावर है y। इस फलन का हमें अवकलज ज्ञात करना है, अर्थात d y by d x calculate करना है। तो जब भी फलन के घात में एक दूसरा फलन हो तो हम लॉग फ़ंक्शन अप्लाई करते हैं। तो मिल जाएगा log y equal to log of f of x और इसका पावर y है तो y log function के पहले आ जाएगा और ये कुछ इस तरीके से हमें मिलेगा। मान करके चलते हैं कि ये पहला समीकरण है। अब log y equal to y into log of f of x है। दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो log y का मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन d y by d x equal to पहला y को एज it is रखते हैं, दूसरे फलन का हम अवकलन लिखते हैं। फिर दूसरे फलन को एज it is लिखते हैं और पहले फलन का अवकलन लिखते हैं। तो यहाँ से one by y d y by d x equal to मिल रहा है y log of f of x. Log का अवकलन मिलता है वन बाई एक्स, तो x के स्थान पर है यहाँ पर एफ़ ऑफ़ एक्स और फिर से एफ़ ऑफ़ एक्स का अवकलन लिखेंगे तो d by d x of f of x, then d y by d x को पहले रखते हैं और फिर और फिर log of f of x function को पुट करते हैं। तो one by y d y by d x equal to y, ये यहाँ से आपको मिल जाएगा एफ़ डैश एक्स और ये है आपका f of x plus d y by d x into log of f of x. तो यहाँ से हमें चाहिए है d y by d x, तो हम लिखेंगे d y by d x equal to और ये y का तिर्यक गुणा कर देंगे साइड में तो मिल जाएगा y square f dash x upon f of x plus y का गुणा यहाँ पर होगा y then d y by d x log of f of x. ये फ़ंक्शन यहाँ पर भी लॉग, यहाँ पर भी d y by d x है, यहाँ पर भी d y by d x है, तो इस फ़ंक्शन को लेफ़्ट में ले आते हैं तो मिल जाएगा d y by d x minus y into d y by d x into log of f of x equal to y square f dash x upon f of x. So यहाँ से यदि हम d y by d x को कॉमन लेते हैं तो यहाँ से मिल जाएगा one minus y log of f of x equal to ये है y square f dash x upon f of x. Ultimately calculate करना है d y by d x तो मिल जाएगा d y by d x equal to Y square into f dash x upon f of x, then ये डिनोमिनेटर में आएगा one minus y log f of x. ये दिए गए फलन का अवकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है कि यदि y equal to sine x का पावर sin x, उसका पावर sin x, ये अप टू इन्फिनिटी है, हो तो सिद्ध कीजिए कि dy by d x equal to y square cot x upon one minus y log of sine x, ये हमें सिद्ध करना है। तो y equal to sine x का पावर sin x का पावर sin x और इसका पावर sin x, इस तरीके से ये अप टू इन्फिनिटी गया हुआ है। तो इस प्रकार के प्रश्न में भी एक आधार के बाद जितने भी घात पद है उसको हम y मान करके चलते हैं। तो y equal to sine x का पावर y। अब दोनों पक्षों में हम log अप्लाई कर देंगे तो ये आपको मिल जाएगा log y equal to log sine x, इसका पावर y, y सामने आ जाएगा और फिर ये log sin x। अब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे x के सापेक्ष तो log y का वन बाई वाई और y का फिर dy by D x. अब पहले पद को एज it is रखते हैं, दूसरे पद का हम अवकलन लिखते हैं, फिर दूसरे फलन को हम एज it is लिखते हैं और पहले फलन का अवकलन लिखते हैं। तो ये है one by y d y by d x equal to y log sine x, log x का हो जाएगा वन बाई एक्स, तो x के स्थान पर यहाँ पर है साइन एक्स, तो ये हमें मिल जाएगा वन बाई साइन एक्स, और फिर साइन एक्स का अवकलन हमको गुणा में लिखना होगा। ये फिर से log sin x और ये है dy by D x. अब एक काम करते हैं कि जो dy by D x वाले पद हैं उन सबको एक तरफ ले आते हैं, तो ये वन बाई वाई और dy by d x minus log of sine x और dy by D x. इसके बाद ये सारे पद हैं, इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। Y one by sine x है, साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स, तो cos x upon sine x आपको मिल जाएगा कॉट एक्स। यहाँ से dy by D x यदि आप उभयनिष्ठ निकाल लें तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा one by y minus log of sine x और ये इक्वल टू है y cot x. अब यदि यहाँ से आप d y by d x इसका लघुत्तम समापवर्त निकालना चाहें तो ये आपको मिल जाएगा y और one minus y log of sine x equal to y cot x. इस y को इधर पक्षांतर कर देते हैं तो वाई स्क्वायर हो जाएगा और अल्टीमेटली हमें मिल जाएगा d y by d x equal to y square cot x upon one minus y log sine x.
और यही हमें सिद्ध करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है कि dy by D x का मान ज्ञात कीजिए जब x का पावर y plus y का power x equal to a का पावर b। इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करने के लिए जैसा कि आप जानते हैं कि दोनों पक्षों में हम लॉग अप्लाई करते हैं तो लॉग ऑफ x का पावर y, तो ये x का पावर y plus y का power x equal to a का पावर b है। इस प्रकार के प्रश्न को हल करने के लिए हम थोड़ी देर के लिए प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और यह मान करके चलते हैं कि पहला पद जो है x का पावर y ये u के बराबर है तथा दूसरा पद v के बराबर है, ये y का पावर x, और फिर हमें मिल जाएगा u plus v equal to a का पावर b। मान करके चलते हैं कि ये पहला समीकरण है। हमें dy by D x ज्ञात करने के लिए कहा गया है, तो पहला ये u equal to जो है इसको लेकर के सरल करेंगे। U equal to x का पावर y, दोनों पक्षों में हम log apply कर देंगे तो मिल जाएगा log u equal to log x का पावर y, y सामने आ जाएगा और फिर ये log x मिलेगा। अब वन बाई लॉग u का अवकलन करेंगे तो ये मिल जाएगा वन बाई you और फिर d u by d x equal to y इसी तरीके से रहेगा। Log x का अवकलन करेंगे तो वन बाई एक्स मिल जाएगा, फिर log x is it is रहेगा और y का अवकलन करेंगे तो dy by D x हमें मिल जाएगा। तो यहाँ से one by u d u by d x equal to आपको मिल रहा है y by x plus log x into d y by d x, या फिर यहाँ से हम d u by d x की वैल्यू निकाल सकते हैं। D u by d x equal to u into this term, this is y by x plus log x dy by d x. मान करके चलते हैं कि ये पहला समीकरण के बाद ये दूसरा समीकरण है। अब दूसरा v equal to y का पावर x है, दोनों पक्षों में log apply कर देंगे तो मिल जाएगा log v equal to x log y। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे, log v का one by v और d v by d x, x को एज it is रखते हैं, log y का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन d y by d x. अब log y को एज it is रखते हैं, x का अवकलन करेंगे तो एक मिल जाएगा। यहाँ से हम निकाल सकते हैं d v by d x, तो ये d v by d x equal to v into ये है x by y और d y by d x plus log y। V का मान हम रख देते हैं तो आपको मिल जाएगा y का power x into x by y d y by d x plus log y, और यहाँ पर भी हम u का मान रख सकते हैं x का पावर y। तो ये जो समीकरण एक है, समीकरण एक के दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे, u का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा du by D x और v का अवकलन करेंगे मिल जाएगा dv by D x और a का पावर b ये तो पूरा का पूरा कांस्टेंट है, x से रहित पद है तो ये आपको मिल जाएगा du by d x plus dv by d x equal to zero. ये मान करके चलते हैं कि ये दूसरा समीकरण है और इस समीकरण को हम तीन और इसको हम चार नाम दे देते हैं। तो समीकरण दो में इन दोनों का मान रख देते हैं, ये d u by d x है और ये d v by d x है, दोनों को पुट कर देंगे। ये u का मान हम रखते हैं x का पावर y, तो समीकरण दो में तीन व चार का मान रखने पर तो आपको मिल जाएगा d u by d x equal to u, u की वैल्यू है x का पावर y और फिर ये है y by x plus log x d y by d x plus y का power x, x by y d y by d x plus log y equal to zero. अब इसमें से काम करते हैं कि d y by d x वाले पद को एक साथ लिख लेते हैं। So d y by d x, इस पद का गुणा इसके साथ होगा तो ये x का पावर y और log x मिलेगा। दूसरा d y by, by d x वाला पद ये है तो ये y का power x into x by y मिल जाएगा। इसके बाद जो पद है उसे हम डायरेक्टली मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं, जैसे कि ये प्लस साइन x का पावर y, ये है पहला तो ये y और x का पावर y upon x है तो ये x का पावर y minus one हो जाएगा। सिमिलरली इस पद का गुणा इसके साथ होगा तो आपको मिल जाएगा y का power x log y equal to zero. यहाँ से हमें dy by D x का मान चाहिए है तो डायरेक्टली हम लिख सकते हैं कि dy by d x equal to, ये सारे पद उधर जा करके ऋणात्मक चिन्ह के साथ आ जाएंगे तो माइनस वाई एक्स का power y minus one minus y का power x log y upon, ये है x का पावर y इसके साथ गुणा में है तो ये पूरा पद गुणा में इधर भाग में आ जाएगा पक्षांतर होने पर, ये x का पावर y और फिर ये log x, y का पावर x है और डिनोमिनेटर में y है तो y का पावर x minus one आ जाएगा, प्लस साइन y का power x minus one into x. तो ये वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। पुनः प्रश्न यही है कि dy by D x का मान ज्ञात कीजिए जब हमें दिया गया है cos of x plus y equal to y sin x।
तो इस प्रश्न में हम दोनों पक्षों का अवकलन सीधे x के सापेक्ष कर सकते हैं। तो cos x plus y का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा minus sine x plus y, then d by d x of x plus y. Similarly यहाँ पर y और sin x ये दो अलग अलग पद हैं, तो पहला पद हम एज it is लिखते हैं, sin x का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा cos x। अब पहले फलन को as it is, second term को एज it is लिखते हैं और पहले फलन का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा d y by d x. अब ये है minus sine x plus y, पहले पद का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक, दूसरे पद का अवकलन करेंगे मिल जाएगा d y by d x. ये इक्वल टू है y cos x plus sine x into d y by d x. Bracket open करके d y by d x वाले पद को एक तरफ ले आते हैं, बाकी तरफ बाकी पद को दूसरी तरफ पक्षांतर कर देते हैं। तो ये मिल गया minus sine of x plus y minus sine of x plus y to d y by d x, फिर minus sine y cos x, फिर minus sine sine x d y by d x equal to zero. अब d y by d x वाले पद को एक साथ रखते हैं, ये d y by d x, तो पहला टर्म है minus of sine of x plus y, दूसरा टर्म है माइनस साइन एक्स। इसके बाद वाले पदों को हम पक्षांतर कर देते हैं। ये जो पद है ये sine of x plus y और फिर ये y वाला पद y cos x। अब वैसे इस पद को हमें पक्षांतर नहीं करना चाहिए था, केवल इस पद को पक्षांतर करना चाहिए था। अब यहाँ से इस पद को पक्षांतर कर देते हैं तो हमें dy by D x मिल जाएगा। और d y by d x equal to sine of x plus y plus y cos x whole upon minus sign यदि हम कॉमन लें इन दोनों पदों से तो माइनस को हम यहाँ पर लिख सकते हैं और आपको मिल जाएगा sine of x plus y plus sine x. तो ये वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था कि d y by d x का मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न दिया गया है कि यदि x equal to y log x y हो तो सिद्ध कीजिए कि d y by d x equal to y into x minus y upon x into x plus y, ये हमें सिद्ध करना है। जो दिया गया है वह है x equal to y into log of x y. मान करके चलते हैं कि समीकरण एक है। समीकरण एक के दोनों पक्षों का अवकलन हम x के सापेक्ष करेंगे तो इसका अवकलन आ जाएगा एक। पहले पद को एज it is लिखते हैं, दूसरे पद का अवकलन लिखेंगे फिर दूसरे पद को एज it is लिखेंगे और पहले पद का अवकलन लिखेंगे। तो ये आपको मिल रहा है one equal to y d y by d x of this term log log x y तो लॉग का होता है one by that function so मिल जाएगा वन अपॉन एक्स वाई अब फिर d by d x of x y ये आपको लिखना होगा। फिर ये है log x y into d y by d x ये y और y cancel हो जाएगा, ये आएगा one upon x x into y तो x का अवकलन करेंगे तो एक आएगा, फिर x y का अवकलन करेंगे तो d y by d x आएगा। फिर ये plus log of x y into d y by d x चलिए, अब ये जो राइट में उसे मैं लेफ़्ट में लिख रहा हूँ, जो लेफ़्ट में है उसको राइट में लिख रहा हूँ। तो इसको मैं इक्वल टू वन इस तरीके से भी लिख सकता हूँ। अब ब्रैकेट ओपन करते हैं, ये आपको मिल जाएगा x by y plus x और x cancel हो जाएगा, यहाँ से आपको मिल जाएगा d y by d x plus ये पूरा term log of x y into d y by d x equal to one. दोनों पदों पर d y by d x है और ये वन बाई एक्स है। तो वन बाई एक्स वाले पद को उधर पक्षांतर कर देते हैं और d y by d x वाले पद को एक साथ लिखते हैं। इन दोनों से उभयनिष्ठ निकालेंगे d y by d x तो यहाँ से आ जाएगा एक और यहाँ से आ जाएगा log x y equal to one minus ये वाई बाई एक्स को हमने इधर पक्षांतर कर दिया। समीकरण एक में देखिए कि x equal to y log x y दिया हुआ है तो log x y equal to x by y लिख सकते हैं। यहाँ पर हम x by Y लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा d y by d x equal to d y by d x into one plus x by y equal to one minus y by x. तो यहाँ से मिलेगा d y by d x, इसका लघुत्तम समापवर्त या एलसीएम आएगा y और ये y plus x. इसी तरीके से राइट हैंड साइड का जो एलसीएम या लघुत्तम समापवर्त आएगा ये x आएगा और ये y minus x. अब d y by d x calculate करना है तो हम लिख सकते हैं d y by d x equal to, इस पद को पक्षांतर कर देते हैं तो y upon y plus x into y minus x upon x. So ultimately जो हमें चाहिए था वहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। D y by d x equal to y into y minus x upon x into y plus x या फिर x plus Y, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो यही वह मान है जो कि हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था।
प्राचलिक फलन के अवकलज डेरिवेटिव्स ऑफ पैरामेट्रिक फंक्शन। यदि चर x और y को तीसरे चर t के पदों में व्यक्त किया जाए तो तीसरे चर t को प्राचल या पैरामीटर कहते हैं। वे समीकरण जो x और y को अलग-अलग तीसरे चर t के रूप में व्यक्त करते हैं, प्राचलिक समीकरण कहलाते हैं।
प्रमेय है कि यदि x equal to f of t तथा y equal to phi of t हो तो dy by d x equal to dy by d t upon d x by d t. अब इसके हम प्रूफ देखते हैं कि माना t के मान में अल्प वृद्धि डेल्टा t की जाती है, जिससे x और y के मान के, जिससे x और y के मान में क्रमशः डेल्टा x और डेल्टा y की वृद्धि होती है। अतः जब delta t tends to zero होगा तो हमें मिलेगा delta x tends to zero तथा delta y tends to zero. तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं delta y upon delta x equal to delta y by delta t upon delta x by delta t. यदि इन दोनों पक्षों में हम लिमिट अप्लाई कर दें कि delta x tends to zero, तब हमें मिलेगा limit delta x tends to zero delta y by delta x equal to limit delta t tends to zero delta y by delta t upon delta x by delta t. अब लिमिट को अंश वाली राशि में अलग और हर वाली राशि में अलग अप्लाई करते हैं, तब हमें मिल जाएगा limit delta t tends to zero delta y by delta t whole upon limit delta t tends to zero delta x upon delta t. तो इस प्रकार लेफ्ट साइड में जो फंक्शन है इसको लिखा जा सकता है dy by D x और राइट साइड में जो फंक्शन दिया गया है उसे लिखा जा सकता है dy by d t upon d x by d t. तो इस प्रकार हमें मिल रहा है dy by d x equal to dy by d t upon d x by d t. चलिए आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
प्रश्न दिया गया है कि dy by D x का मान ज्ञात कीजिए यदि x equal to a t square और y equal to two a t यह दिया हुआ है। So x equal to a t square और y equal to two a t दिया गया है और हमें कहा गया है कि dy by D x का मान ज्ञात कीजिए। तो dx देखिए x भी t का फलन है और y by y भी t का फलन है, तो दोनों इधर भी दोनों पक्षों पर t के सापेक्ष अवकलन करते हैं और यहाँ पर भी t के सापेक्ष अवकलन करते हैं। तो इसे यहाँ पर हमें मिल जाएगा dx by d t equal to two a t, क्योंकि a तो कांस्टेंट है, t square का अवकलन t के सापेक्ष करेंगे तो मिल जाएगा टू टी। इसी प्रकार इसका अवकलन करेंगे t के सापेक्ष तो मिल जाएगा तो मिल जाएगा dy by d t equal to two a. अब मान के चलते हैं कि समीकरण एक है और ये समीकरण दो है, तो dy by D x को लिखा जा सकता है dy by d t into d x by d t. D t को गुणा किया, dt को भाग किया, या फिर आप सीधा लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि dy by d t upon d x by d t. अब यहाँ पर dy by D T का मान और यहाँ पर d x by d t का मान रख दीजिए तो हमें मिल जाएगा dy by d x equal to Two a upon two a t, two a और टू ए कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से हमें मिल गया d y by d x equal to one upon t. और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था कि d y by d x का मान क्या होगा। प्रश्न दिया गया है यदि y equal to a t square upon one plus t cube और x equal to two a t upon one plus t cube हो तो d y by d x का मान ज्ञात कीजिए। तो ध्यान दीजिए कि y भी t का फलन है और x भी t का फलन है, तो पहले हमें dy by D T निकालना होगा और dx by D T निकालना होगा, और फिर दोनों का यदि अनुपात ज्ञात कर लेंगे तो हमें dy by D x मिल जाएगा। तो y equal to a t square upon one plus t cube, दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं t के सापेक्ष, तो dy by d t equal to दो फलनों का यदि अनुपात है और उसका अवकलन करने कर, दो फलनों का अनुपात है और यहाँ पर हमें इसका अवकलन करना है, तो इसे हम लिखते हैं हर में हर का वर्ग, फिर हर वाला जो पद है ये अंश का अवकलन, फिर माइनस माइनस अंश वाला पद और हर वाले पद का अवकलन। तो इसे जब आगे और सरल करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा वन प्लस टी क्यूब का होल स्क्वायर और one plus t cube a t का स्क्वायर को सॉल्व अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू ए टी, और फिर ये वन का एक का अवकलन करेंगे शून्य, टी क्यूब का अवकलन करेंगे मिल जाएगा थ्री टी स्क्वायर, तो ये थ्री टी स्क्वायर और फिर ये ए टी स्क्वायर, ये ए टी स्क्वायर। सॉल्व करने पर हमें मिल जाएगा d y by d t equal to one plus t cube into two a t और माइनस थ्री ए टी का power four then whole upon one plus t का पावर थ्री का स्क्वायर। अब यदि इसे सरल करना चाहें तो कर सकते हैं, वो कुछ इस तरीके से कि ये वन प्लस और इसका इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा टू ए टी का पावर फोर और फिर ये माइनस थ्री ए टी का power four upon one plus t cube और इसका पावर में है टू। तो ये सॉल्व करने पर मिल जाएगा वन माइनस ए टी का power four then whole upon one plus t cube और इसका स्क्वायर। मान करके चलते हैं कि ये समीकरण एक है।
दूसरा x equal to दिया गया था कि two a t upon one plus t cube, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा d x by d t equal to one plus t का पावर थ्री का होल पावर टू और फिर one plus t cube then d by d t of numerator that is two a t, फिर minus two a t then d by d t of denominator one plus t का पावर थ्री। चलिए आगे सरल करते हैं। यह है वन प्लस टी का पावर थ्री और इसका होल पावर है टू। टू ए टी का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू ए, फिर ये two a into one plus t cube, फिर माइनस ये है टू ए टी और वन का अवकलन शून्य, टी क्यूब का अवकलन थ्री टी स्क्वायर, तो इंटू थ्री टी स्क्वायर। यहाँ से आपको मिल जाएगा d x by d t equal to, multiply कर देते हैं, ये two a plus two a t cube minus three into two six a t का power three whole upon one plus t का पावर थ्री और होल पावर टू। यहाँ से मिल जाएगा two a minus four a t का power three upon one plus t का पावर थ्री और इसका पावर टू। ये समीकरण दो। हमें चाहिए है d y by d x, तो इसे लिखा जा सकता है d y by d t divided by d x by d t. तो d y by d t ये जो मान है वन माइनस ए टी का power four whole upon one plus t cube and whole power two. अब ये d x by d t, d x का मान है two a minus four a t cube और ये पावर न्यूमरेटर में चला जाएगा, ये वन प्लस टी क्यूब और होल स्क्वायर, ये दोनों टर्म कैंसिल हो जाएंगे और अल्टीमेटली हमें मिल जाएगा वन माइनस ए टी का power four upon two a minus four a t का पावर थ्री। अब यदि चाहें तो यहाँ से हम, यहाँ पर हमने जो मल्टीप्लाई किया था, यहाँ पर एक मिस्टेक ये हुआ है कि टू ए टी का मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा टू ए टी, ये टू ए टी, तो यहाँ पर भी हमें मिल जाएगा टू ए टी। ये जो d y by d t का मान है यहाँ पर हमें परिवर्तन करने की आवश्यकता है और ये है टू ए टी, तो ये दोनों टर्म कैंसिल हो जाएंगे और अंश में है हमारे पास टू ए टी। अंश और हर में दोनों से हम ए को कैंसिल कर सकते हैं, तो न्यूमरेटर में या अंश में आ जाएगा टू टी माइनस टी का power four divided by two minus t, two minus four t का पावर थ्री। अब अंश से यदि अंश से यदि हम t कॉमा लेना चाहें तो मिल जाएगा टू माइनस टी का पावर थ्री और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर या हर से यदि हम टू को कॉमन लेना चाहें तो मिल जाएगा वन माइनस टू का पावर थ्री। तो ये वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। प्रश्न दिया गया है कि यदि x equal to a into cos theta plus theta sine theta तथा y equal to a into sine theta minus theta cos theta हो तो dy by D x का मान ज्ञात कीजिए। तो पहले जो राशियां दी गई है उसे हम लिख लेते हैं। यह है x equal to a into cos theta plus theta sine theta, ये इक्वेशन वन है। दूसरा है y, y equal to भी दिया हुआ है, लेकिन y को हम बाद में सॉल्व करेंगे। पहले हमें dx by d theta निकाल लेते हैं क्योंकि x और y दोनों ही थीटा के फलन हैं। तो थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर dx by d theta, a तो कांस्टेंट है, कॉस थीटा का अवकलन करेंगे आपको मिल जाएगा माइनस साइन थीटा, फिर प्लस थीटा का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन, और जब साइन थीटा का अवकलन करेंगे मिल जाएगा कॉस थीटा। तो ये मान हमें प्राप्त हुआ समीकरण एक के अवकलन से। अब ये minus sine theta plus sine theta cancel हो गया, तो अल्टीमेटली हमें मिल गया ए थीटा कॉस थीटा। मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है। दूसरा y का मान दिया गया है y equal to a into sine theta minus theta cos theta, समीकरण तीन। इसका अवकलन करते हैं थीटा के सापेक्ष, तो dy by d theta equal to a sine theta का अवकलन कॉस थीटा माइनस, पहले थीटा का अवकलन करते हैं तो मिल जाएगा एक और ये cos theta as it is रहेगा, और प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई माइनस, और फिर जब कॉस थीटा का अवकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा साइन, कॉस थीटा का जब अवकलन करेंगे मिल जाएगा माइनस साइन थीटा, तो माइनस और माइनस प्लस साइन थीटा। तो इस तरीके से minus cos theta plus cos theta cancel हो जाएगा और आपको मिल रहा है ए थीटा साइन थीटा। मान लेते हैं कि ये समीकरण चार है। अब dy by D x यह ज्ञात करना है, dy by D x ज्ञात करना है और इसे हम लिख सकते हैं dy by d theta into d theta by d x, या फिर इसे लिखा जा सकता है dy by d theta upon d x by d theta. तो dy by d theta ये है ए थीटा साइन थीटा और d x by d theta है a theta cos theta. A theta a theta cancel, sine theta upon cos theta, ये आपको मिल रहा है टेन थीटा। तो इस प्रकार जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था कि dy by D x का मान ज्ञात कीजिए, यहाँ पर हमें टेन थीटा प्राप्त हो रहा है।
एक फलन का दूसरे फलन के सापेक्ष अवकलन। Differential coefficient of a function with respect to another function. माना कि y1 one equal to f one of x तथा y2 equal to f two of x है। यदि दोनों समीकरणों को x के सापेक्ष अवकलन करें तो हम लिखेंगे dy one upon d x equal to f one dash of x तथा dy two by d x equal to f two dash x. अब यदि हमें dy one by d y two निकालना है तो इसे हम लिख सकते हैं dy one upon d x upon d y two upon d x. So अंश में जो राशि है वो है एफ वन डैश एक्स और हर में जो राशि दिखाई दे रही है ये है f two dash of x. तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि फलन y1 का y2 के सापेक्ष अवकल गुणांक बराबर x के सापेक्ष y1 का अवकलन बटे x के सापेक्ष y2 का अवकलन। आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
प्रश्न दिया गया है कि tan x का sec x के सापेक्ष अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए। तो आप इसे कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि ये tan x दिया गया है और x के स्थान पर sec x हमें d by D x का मतलब है कि डी किसी फलन का x के सापेक्ष अवकलन। यहाँ पर हमें d by d sec x of tan x ये हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया है। तो इसके लिए हम यह मान करके चलते हैं कि y1 one equal to tan x है और y2 equal to sec x है। यदि y1 का अवकलन करें d y by d y one by d x equal to tan x का अवकलन करेंगे तो सेक स्क्वायर एक्स मिल जाएगा और y2 का अवकलन करेंगे x के सापेक्ष सेक स्क्वायर सेक एक्स का, तो सेक एक्स का हमें मिल जाएगा sec x into tan x. तो यदि हम d y one by d y two ज्ञात करना है तो हमें लिखना होगा d y one by d x और फिर divided by d y two by d x. तो d y one by d x ये आपको मिल गया sec square x, d y one by d x ये आपको मिल गया सेक स्क्वायर एक्स और d y two by d x ये दिया गया है, अब हमें प्राप्त हुआ है sec square x into tan x. तो यहाँ से ये सेक एक्स है, सेक एक्स टेन एक्स, तो यहाँ से एक सेक एक्स और यहाँ से एक सेक एक्स कैंसिल हो जाएगा और आपके पास आएगा sec x upon tan x. यदि आवश्यकता हो तो इसे हम साइन और कॉस के फॉर्म पर भी कन्वर्ट कर सकते हैं। Sec x equal to one upon cos x और tan x equal to sine x upon cos x. तो cos x cos x cancel हो जाएगा, वन अपॉन साइन एक्स और वन अपॉन साइन एक्स होता है कोसेक एक्स। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं कि d y one by d y two equal to cosec x, और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि sine inverse one minus x upon one plus x का स्क्वायर रूट एक्स के सापेक्ष अवकलन ज्ञात कीजिए या अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए। तो हम यह मान करके चलते हैं कि पहला जो फलन दिया गया है यह y1 है, जो कि है sine inverse one minus x upon one plus x. तो इस स्थिति में हम root x equal to tan theta इस तरीके का हम प्रतिस्थापन उपयोग करते हैं। तो ये जब आप पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा y one equal to sine inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta. One minus tan square theta upon one plus tan square theta जो है यह कॉस टू थीटा का फार्मूला है। तो आपको मिल जाएगा y one equal to sine inverse cos two theta. यहाँ पर साइन इनवर्स है और यहाँ पर कॉस थीटा है, तो कॉस थीटा को साइन में कन्वर्ट कर लेते हैं ताकि ये दोनों फंक्शन एक दूसरे के रेसिप्रोकल होकर के कैंसिल हो जाएंगे। तो इसे हम लिख सकते हैं sine inverse sine two theta can be written as sine ninety minus theta, तो ये pi by two minus two theta. Sine ninety minus theta होता है कॉस थीटा, तो ये आ गया कॉस टू थीटा इस तरीके से। ये साइन और साइन कैंसिल हो गया। अब हमें यहाँ पर मिल रहा है pi by two minus two theta. अब हमने जो प्रतिस्थापन किया था उसका मूल मान हम यहाँ पर रख देते हैं, तो प्राप्त हो रहा है y one equal to pi by two minus two into theta. Theta equal to हम लिखेंगे टेन इनवर्स रूट एक्स। ये मान हमें प्राप्त हुआ है चूंकि हमने root x equal to tan theta ये वैल्यू पुट किया था यहाँ पर। अब d y one by d theta, या थीटा तो नहीं है यहाँ पर एक्स है, तो d y one d y one by d x ये हम ज्ञात करते हैं। ये तो कांस्टेंट टर्म है, इसका अवकलन जीरो हो जाएगा, minus two tan inverse x का अवकलन, चूंकि d by d x of tan inverse x ये होता है one upon one plus x square. तो यहाँ पर एक्स के स्थान पर है रूट एक्स, तो ये हमें मिल जाएगा one upon one plus root x का square, then d by d x of square root x. इसको सॉल्व करेंगे तो आपको अल्टीमेटली मिल जाएगा ये है minus two upon one plus x और स्क्वायर रूट एक्स का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one by two root x तो ये टू और टू कैंसिल हो जाएगा और हमें मिल रहा है d y one by d y one by d x equal to minus one upon square root x और ये वन प्लस एक्स, ये हमें प्राप्त हो रहा है। अब पुनः y two equal to हम स्क्वायर रूट एक्स लेकर के चलते हैं, अर्थात x का पावर है वन बाई टू। अब इसका अवकलन यदि x के सापेक्ष किया जाएगा तो हमें मिल जाएगा one by two root x. इसको समीकरण एक नाम दे देते हैं और इसको समीकरण दो नाम देते हैं। तो यदि हमें d y one by d y two ज्ञात करना हो तो हम लिखेंगे d y one by d x divided by d y two by d x. तो d y one by d x ये हमें मिल चुका है minus one upon square root over x और ये वन प्लस एक्स। फिर y two by y x ये वन और ये टू रूट एक्स न्यूमरेटर में चला जाएगा, तो ये root x root x cancel हो जाएगा और हमें मिल रहा है minus two upon one plus x, जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। D y one by d y two ये हमें मिल रहा है minus two upon one plus x. तो ये दिए गए प्रश्न का उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि tan inverse two x upon one minus x square का cos inverse one minus x square upon one plus x square के सापेक्ष अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार के प्रश्न को कैसे हल करना है आपको यह ज्ञात है। पहले हम यह मान करके चलते हैं कि पहला फलन जो है ये y1 है और ये tan inverse two x upon one minus x square. तो पहले इस फलन का x के सापेक्ष अवकलन ज्ञात करेंगे। इसके लिए हम पहले प्रतिस्थापन का उपयोग करते हैं ताकि ये थोड़ा और सिंप्लीफाई हो सके। X equal to tan theta रखने पर तो आपको मिल जाएगा y one equal to tan inverse two tan theta upon one minus tan square theta. तो ये बेसिकली टेन टू थीटा का फार्मूला है। टेन ए प्लस बी आप जानते हैं, tan A plus tan B upon one minus tan S tan A tan B. उस फार्मूले से आप ध्यान दें तो ये है टेन इनवर्स, इसके बाद वाला जो फलन है ये टेन टू थीटा का फार्मूला है। टेन इनवर्स और टेन दोनों कैंसिल हो जाएगा और हमें मिल रहा है y one equal to two theta और two theta, theta equal to हम लिख सकते हैं यहाँ से टेन इनवर्स एक्स। अब दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं x के सापेक्ष, तो d y one by d x equal to two tan inverse x का अवकलन one by one plus x square. तो ये हमें जो मान प्राप्त हुआ ये है d y one by d x equal to two by one plus x square.
ये पहला। अब पुनः यह मान करके चलेंगे कि जो दूसरा फलन दिया गया था यह y2 है। y2 equal to cos inverse one minus x square upon one plus x square, ये माना में दिया गया था। तो यहाँ पर हम x equal to tan theta यहाँ पर भी पुट करेंगे। tan theta रखने पर तो आपको मिल जाएगा y2 equal to cos inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta. ये भी cos two theta का एक्सटेंशन है, cos two theta का प्रसार है। तो ये cos inverse cos two theta, cos inverse और cos दोनों कैंसिल हो जाएंगे और आपको मिल जाएगा y two equal to two theta. और पुनः थीटा के स्थान पर हम लिखेंगे tan inverse x। अब d y two by d x करेंगे तो मिल जाएगा टू tan inverse x का अवकलन one by one plus x square. तो अल्टीमेटली यहाँ पर भी हमें मिल रहा है two upon one plus x square. मान करके चलते हैं कि ये दो है, समीकरण दो। अब हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया है d y one by d y two. So इसे आप लिख सकते हैं d y one by d x and whole upon d y two by d x. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा two upon one plus x square और ये भी है two upon one plus x square. Ultimately सारे टर्म कैंसिल हो जाएंगे और वन मिल जाएगा। तो हमें जो उत्तर चाहिए था ये d y one by d y two equal to one हमें प्राप्त हुआ।